असलाम अलेकुम दोस्तों आज एक और जबर्दस क्विक क्यूटोरियल के साथ हाजिर हूँ आज हम सीखेंगे किसी भी कंप्यूटर को किस तरीके से क्विक्ली स्टार्ट के जाता है तो इसके लिए सबते पहले आप स्टार्ट पे क्लिक करें यहां पर कमांड डालें msconfig यह कमांड है msconfig फिर यह इस तरह आजएगा उसको करें ओके करने के बाद आपके पास मुक्तरिफ चीज़ें बूट है सर्विसिस है हमें यहां स्टार्ट अप पे क्लिक करना है अभी चूंके मैंने तो मैंने तो यहां से तक्रिमन सारे जो जरूरत के हैं वो सिर्फ इनेबल किये हैं अगर आपके यह जैसे एफडाव अपडेटर है यह सब इतने लिए चेक हैं यह अन्चेक करें आप वो पोग्राम जो कि आप चाहते हैं कि स्टार्ट अप में खुलें आप उनको सिर्फ चेक करके रखें आप मैं चाहता हूं सिर्फ यह चन्द पोग्राम हैं यह सिर्फ स्टार्ट अप में खुलें उनको मैंने चेक करके रखा हूए और बाकि जितने भी आपके प्रोग्राम है उनको जैसे अपडेटर वगेरा जो भी आपके पाद सिस्टम में इस्टॉल है तो वो अगर आप जासे स्काइप भी वगेरा है आप नहीं चाहते कि सिस्टम के खुलने के साथ खुले तो आप उसको अंचेक करें अंचेक करने के से बाद यहां से इधर अप्लाई करनेके बाद यहां से ओके कर देंगे फिर येोत आप प्लाई करने के करने के लूं में जाएंगा marks स्टार्ट होगा तो एक मैसिज आएगा कि मैसिज आएगा इसी से रिलेटिट और उसको सिंपल ही आपने एक और इस तरह का चेक बॉक्स करके कर देना है तो उमीड है कि आपको यह चीज समझ आ गई होगी तो इस तरह आपका जो कंप्यूटर है वह बहुत जल्ती स्टार्ट हो जाएगा क्यूंकि उसके साथ जो बेग्राउंड में प्रोग्राम आम तर पर स्टार्ट होते थे वह स्टार्ट नहीं होंगे फिर आपकी जरूरत होगी कि जिस प्रोग्राम की तो आप उसको स्टार्ट कर लेंगे